नरश्कार आप सभी का स्वागत है लाइव टीवी समाचार में मैं हूँ आपके साथ मन जुरुध्यार बढ़ते हैं आज की मुख्ये खबलों की तरफ किसान का अक्रोष इसंदे था की किसान को उनको फसल में डालने के खाद नहीं मिल रहा है और किसान को फसल में खाट डालना जरूरी है क्योंकि ठंधा प्रवेश हो गया जिससे फसल पर असर पड़ेगा इसलिए सरकार से और जिरापदा दिकारी महोदे से निवेतन है कि हर किसान का कश्ट को देखते हुए खाट को सुविधा नुसार उपलब्द करानी की गरिपा क करी नहीं तो हम सभी किसान मिलकर इससे भी बड़ा जाम करने को बाद हो जाएंगे क्योंकि किसान को खाट मिलता नहीं है और डीलर के द्वारा खाट को ब्लैक से अपने मन माना रेट में बाजार में चुपा कर बेजते हैं इस पर अभी चांच बेठाया जाया जिससे काला बाजारी बंद हो और किसान को खाट सुविधान उपात खाट मिल सके जो वो अपनी खेती के फसल में सही ढंग से दे सके जिससे उसका पैदावाग की कोई कमी ना हो कटहार से रुपेश मिश्रा की रिपोर्ट अब लोग बताईए कि आप लोग जो आया है कहा हम लोग चार बज़े से खड़े हैं अभी तक यहां अभी तक गया अभी तक जो है हमने कोलाय और बॉत कर रहा है आप के अलिए पंज़ा दीन से खूड रहे हैं ठीक。 अगर यह बता यह कि जो खाज जो मिलता था यहां किस रेट पर और से पहले जो मिल रहा था किस रेट में आया है का अबान हुझ कदो आप लोग क्या चाह रहे हैं परफासर के आपका यह को चंता है कि स्रान का बेटा है खेती करते हैं खार नहीं दे रहा क्या डालेंगे जो फ़तल उत्येगा तब खाएंगे अनाज खाते हैं मनुस्य है अतर होगा को बोले हुभी नहीं आरा डर थे परफासर दबली खाते हैं